Hello friends, shivangi's kitchen New में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ bananacake की recipe. तो आप देखिए यहाँ पे हमारा केक बनके तैयार हो रखा है और किस तरीके से हमने इसको बनाया आप देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा फ्लफ़ी केक बना है। तो चलिए देखते हैं recipe. तो सबसे पहले हम यहाँ पे मैदा ले लेंगे। एक बाउल मैंने सेट कर रखा है और उससे एक बाउल ले लिया है और एक बाउल से दूसरा बाउल मतलब थोड़ा सा कम, पौने दो बाउल मैंने मैदा ले लिया है। इसको हम छान लेंगे और ये देखिए, और एक ही बर्तन का आपने मेज़रमेंट रखना है, इससे हमारी recipe ख़राब नहीं होगी। तो जो जिस कटोरे से मैंने मैदा लिया था उसी कटोरी से मैंने एक कटोरी चीनी को ग्राइंडिंग जार में बारीक ग्राइंड कर लिया है, मतलब शुगर पाउडर बना लिया है। अगर आपके पास शुगर पाउडर ऑलरेडी है तो आप मतलब चीनी से नहीं करेंगे फिर। तो यहाँ पे ले लिया है ऑयल, रिफाइंड ऑयल पौने कटोरा, और ये दो केले, इनको भी हम इसमें कट करके डाल देंगे। ग्राइंडिंग जार में मैंने शुगर पाउडर, ऑयल और ये बनाना डाल दिया है। दूसरी तरफ मैंने गैस पे रख लिया है एक कढ़ाई को, उसमें नमक डाल के मीडियम फ्लेम पे हम उसको प्री हीट करेंगे दस मिनट तक। और दूसरी साइड ये मेरा बनाना ऑयल और शुगर पाउडर को मैंने ग्राइंडिंग जार में ग्राइंड करके उसका मिक्सचर बना लिया है। इसको हम निकाल लेंगे एक बाउल में और फिर हम इसको अच्छे से मिला के इसमें डाल देंगे जो मैदा हमने छान के रखा हुआ है। तो इस तरीके से ये देखिए आप, मैदा भी हम इसमें मिला लेंगे और इसको अच्छे से इसका मिक्सचर तैयार करना है। और आसानी से हमारा bananacake घर पे बनके तैयार हो जाता है, इजी से स्टेप। लेकिन केक बनाते समय ये चीज़ का ध्यान रखना है कि मेजरमेंट हम एक ही बर्तन का रखें। तो यहाँ पे मैं मैदे को मिला रही हूँ, जो हमने मिक्सचर बनाया था शुगर पाउडर, बनाना और ऑयल का, तो उसके साथ मैं इसको मिक्सअप कर रही हूँ। अच्छे से हम इसको मिला लेंगे एक बड़े बाउल में मिक्सचर लेके, और किसी भी खुले बर्तन में आप इसको लेके इस तरीके से मिला लेंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे दूध। लेकिन अभी मैं पहले देख रही थी कि मैदा ज़्यादा तो नहीं हो रहा, तो नहीं हो रहा है ज़्यादा, तो मैं ये और मैदा जो बचा रखा था मैंने उसको भी डाल रही हूँ। पौने दो कटोरी मैंने मैदे लिए था। थोड़ा सा मैं यहाँ पे वेनिला एसेंस डाल रही हूँ और उसके बाद ये गिलास में आप देख रहे होंगे दूध लिया है, तो इस दूध को मैं अच्छे से इसमें मिक्सअप कर लूँगी और इसको फ्लफ़ी स्मूथी बैटर बनाना है।
मतलब ऐसे गांठें या कोई आटे का टुकड़ा, मैदे का टुकड़ा अंदर से ऐसा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल स्मूथ जैसे होता है। तो उस तरीके से हम इसको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, ये तो हमने इसको अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसको डाल देंगे केक टिन में और केक टिन मैंने यहाँ पे ले लिया है। इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे। अगर आपके पास बटर पेपर है तो उसको भी लगा सकते हैं आप। तो मेरे पास अभी था नहीं यहाँ पे, तो मैं इसको केवल ऑयल लगा रही हूँ। और बहुत सारे लोग ऑयल के बाद मैदा डस्ट करते हैं, लेकिन मैंने नहीं किया है, केवल ऑयल ही लगाया है। तो इससे भी अच्छा बनेगा, नहीं चिपकेगा केक, क्योंकि ऑयल लगाने से। तो यहाँ पे मैंने ये सारा मिक्सचर डाल दिया है केक टिन में और केक टिन को हम अच्छे से हिला के मतलब इसको इक्वली फैला देंगे, कहीं पे ऊपर नीचे ना हो। तो अब देखिए यहाँ पे कढ़ाई हमारी ऑलरेडी 10-12 मिनट प्री हीट हो गई है और इसका जो थाली है इसको मैं अच्छे से निकाल देती हूँ। गर्म होती है तो इसको सावधानी से करें यहाँ पे। अब हम इसमें एक स्टैंड रख लेंगे। स्टैंड की जगह आप ऐसे कटोरी भी रख सकते हैं। तो उसमें अच्छे से आप अपना बर्तन जो केक केक टिन है उसको अच्छे से सेट करें और अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे रख लेंगे। लगभग तीस से पैंतीस मिनट तक के लिए हम इसको मीडियम फ्लेम पे रख लेंगे और इसको 20-25 मिनट के बाद आप थोड़ा चेक कीजिए, लेकिन उससे पहले 20 मिनट से पहले आप इसका ढक्कन ना हटाइए, क्योंकि इसमें जितनी भाप होगी उतना ये जल्दी से पकेगा। और 20 मिनट बाद आपको एक बार चेक करना है। तो 20 मिनट बाद मैंने चेक किया था, नहीं हुआ था। अभी 35 या 40 मिनट हो गए हैं, क्योंकि गैस का फ्लेम किसी का ज़्यादा होता है, किसी का कम होता है। तो 40 मिनट बाद मैं देख रही हूँ यहाँ पे मेरा केक बन के तैयार हो गया है। ये एक लकड़ी से चेक कर रही हूँ मैं, ये तो साफ़ है तीली। तो ये देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया है और हमारा केक बन के तैयार है, bananacake. इसको आप चाय के साथ खा सकते हैं या ऐसे ही जैसे बच्चे घर पे मांगते हैं तो आप दे सकते हैं। हेल्दी भी है और बहुत ही प्यारा कलर, बहुत ही अच्छे से बेक हुआ है। तो I hope आपको भी अच्छी लगी होगी ये recipe. तो इसी तरीके की सिंपल आसान recipe के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर पहली बार चैनल पे आए हैं तो बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। तो यहाँ पे देखिए हम ये केक को कट कर रहे हैं और केक काटने वाले जो चाकू होते हैं ना, जो मतलब प्रोफेशनल लोग होते हैं, उन पे उनके पास बड़े चाकू होते हैं तो उससे जल्दी कट हो जाता है। तो यहाँ पे मेरा घर का चाकू है वो छोटा सा, तो उसी से मैं कट कर रही थी। तो I hope आपको ये recipe पसंद आई होगी। फिर मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हेल्दी खाइए, हेल्दी रहिए, take care and bye bye.